पानी जिसने हमारी धर्ती को आबाद किया जिसने इस धर्ती पर जीवन का आगास किया जो हमारे शरीर के कण कण में बसा है जिसके उपर ये सारा संसार टिका है मानव शरीर का सत्तर प्रतिशत हिस्सा पानी से बना होता है और इस शरीर को स्वस्त बनाए रखने और नुकसान दायक पदार्थों को बाहर निकाल फेकने के लिए हमें रोजाना धेर सारा पानी पीने की जरुवत पड़ती है आज हमारी धर्थी का पानी वाटो पॉलीशन की वज़े से हामफुल केमिकल्स, पेस्टिसाइट्स, बेक्टीरिया, इंडस्ट्रियल वेस्ट और दूसरे धेर सारे नुकसान दायक तत्मों से भर गया है पानी को हमारे घर में पहुचाने से पहले, इस गंदगी को साफ करने के लिए इसमें क्लोरीन मिलाई जाती है जो इस गंदगी को तो साफ कर देती है, लेकिन इस क्लोरीन युक्त पानी को लंबे समय तक बीने से हमारे शरीम पर कई बुरे असर पड़ते हैं इतना ही नहीं, कई laboratory tests ने ये साबित किया है कि bottle के जिस पानी को हम सबसे ज्यादा अच्छा और सुरक्षित समझ कर पीते हैं उसकी bottles में ही cancer जैसी बीमारियों को बढ़ावा देने वाले dioxins पाई जाते हैं अगर हम अपने आसपास नजर दोड़ाएं तो पाएंगे कि आज से 30-40 साल पहले तक जिन बीमारियों का नाम भी हमें मुश्किल से सुनने को मिलता था वो आज हमें हर घर में मिलने लगी हैं जैसे की hypothyroidism, diabetes, migraine, high blood pressure, aging, constipation, acidity, motapa, arthritis, dermatitis, depression, hormonal diseases, infertility, cancer और दूसरी धेरों बीमारियां सवाल उठता है कि आखिर इस वक्त के दौरान ऐसा क्या बदलाव आया है जिसमें कि इन बीमारियों ने आज लगबग हर घर में घुसबैट कर ली है इन पर किसी भी तरह का इलाज काम नहीं कर रहा है ये हमें शारीरिक और मांसिक दोनों ही तरीकों से नुकसान पहुचा रही है लाखों रुपए घर्च करने और रोजाना डॉक्टरों के चक्कर काटने के बाद भी ये हमारा पीचा नहीं छोड़ रही है और इन्हों ने हमारे शारीर की ताकत को निचोड़कर इसे अंदर तक खोखला कर दिया है नमस्कार दोस्त आई अब जरा उन बातों पर गौर करते हैं जिनकी वज़े से आज हम इन बिमारियों से चारों तरफ से गिर गए हैं ये कहना गलक नहीं होगा कि इन सब के जिम्मदार हम खुद हैं क्योंकि जिच चीजों की वज़े से ये बदलाव आया है वो है हमारा लाइफस्टाइल हमारे खाने पीने की आदतें और चारों तरफ पहला प्रदुशन लेकिन जिस चीज ने इस बदलाव में सबसे बड़ी भूमिका निभाई है वो है हमारा पीने का पानी ये बात चुकाने वाली है क्योंकि हमें आज तक यही समझाया गया है कि अपने पीने के पानी को बॉयलिंग, फिल्ट्रेशन या किसी और तरीके से साफ करने के बाद हमारा पानी एकदम साफ और सुरक्षित बन जाता है तो फिर ये पानी इतने बड़े बदलाव की वज़े कैसे बन सकता है पीने के पानी की कॉलिटी को नापने के दो खास परामीटर्स होते हैं Oxidation Reduction Potential यानि ORP और Potential Hydrogen यानि pH ORP वैल्यUU से पानी की उश्रップ शमता को नापा जाता है जिससे वो Oxidation प्रक्रिया को धीमा करता है और pH वैल्यू से उसके acidic या alkaline कोड़को कम ORP का मतलब है फाइदेमन पानी और ज्यादा ORP का मतलब है नुकसान दायक पानी इसके बिलकुल उलर कम pH का मतलब है एसिडिक और नुकसान दायक पानी और ज्यादा pH का मतलब है एलकलाइन और फाइदेमन पानी दोस्तों असल में हुआ यह है कि पानी की सफाई के नाम पर चल रहे क्लोरिनेशन और लगातार हो रहे water pollution ने इस धरती के पानी को acidic चीज़ों से भर दिया है इस acidic पानी को लगातार पीने से हमारे शरीर के हर cell में acid waste जमा हो रहा है इस acid waste ने हमारे शरीर में acidosis नाम की एक प्रक्रिया को शुरू किया है जिससे इन cells में oxygen की मात्रा कम हो गई है और वो सांस नहीं ले पा रही है oxygen में आई इस कमी को दूर करने और इस acid waste को बाहर निकाल फेकने के लिए ये cells अलग-अलग तरह से react कर रहे हैं और इस action reaction की लड़ाई में हमारा शरीर कई खतरनाक और जानलेवा विमारियों का घर बन गया है अब सवाल उठता है कि अगर हम इस नुकसान दायक acid waste को किसी तरह बाहर निकाल फेके तो क्या हमें इन जानलेवा विमारियों से छुटकारा मिल जाएगा दोस्तों आपके इस सवाल का जवाब है हाँ ऐसा हो सकता है लेकिन सुनने में ये बात जितनी आसान लगती है असल में उतनी है नहीं क्योंकि इस acid waste से छुटकारा पाने के लिए हमें अपनी लाइस्टाइल और अपने खाने पीने की आदतों को पूरी तरह से बदलना होगा और हम सब जानते हैं कि ऐसा करना कितना मुश्किल साबित हो सकता है तो क्या इस से छुटकारा पाने का कोई तरीका नहीं है बिल्कुल है दोस्तों एक चीज है जिसके इस्तिमाल से हम इस acid waste से छुटकारा पा सकते हैं और वो चीज है हमारा पीने का पानी अगर हम 8-10 pH वाले alkaline और oxygen से भरपूर पानी को पीना शुरू कर दे तो हम इस acid waste को निकाल कर बाहर फेट देगे और हमारे शरीर में कोई भी बिमारी पनप नहीं पाईगी दोस्तों इस बात को महान वैग्यानिक डॉक्टर ओटो हेंरिक वार्बर्ग ने साबित किया है और उनके इसी काम के लिए उन्हें नोबल पुरुसकार से सम्मानित किया गया है उनके कहे स्वर्न अक्षरों के मताबिक नो डिजीज कैन सवाइव इन अलकलाइन इंवार्मेंट यानि अलकलाइन शरीर में कोई भी बिमारी पनप नहीं सकती इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए ये बात दावे से कही जा सकती है कि अगर शरीर को स्वस्थ है बनाना तो अलकलाइन पानी ही होगा अपना